The Kerala Story theatre में रिलीज हो चुकी है। इस फिल्म के साथ फिल्म डायरेक्टर सुदीप्तो सेन और क्रिएटिव डायरेक्टर विपुल शाह ने ऐसी कहानी बयां करने की कोशिश की है जिसे देख आपके दिल दहल जाएगा। आज हम करेंगे इस मूवी का रिव्यू। कहानी शुरू होती है शालिनी उन्नीकृष्णन से, जिसे अफगानी सुरक्षा फोर्स आतंकवादी करार देते हुए हिरासत में लेती हैं। शालिनी बार बार ये कहने की कोशिश करती हैं कि वो पीड़ित हैं, लेकिन उस पर कोई विश्वास नहीं करता। तब फ्लैशबैक में शुरू होती है शालिनी की कहानी। कोच्चि की शालिनी कसरगोड के नर्सिंग स्कूल में पढ़ाई करने जाती हैं। वहीं उनकी मुलाकात नीमा, गीतांजलि और आसिफा से होती है। टेक्निकल और प्रोफेशनल ट्रेनिंग के तहत आसिफा अपने तीन खास दोस्तों का ब्रेन वॉश करती है। इस्लाम धर्म सर्वश्रेष्ठ है और इसको सबको स्वीकार करना चाहिए, ये विचार उनके दिमाग में डालती रहती है। किस तरह से केरल की ये लड़कियां आसिफा के चंगुल में फंस जाती हैं, कैसे इन लड़कियों को प्रेग्नेंट करने के बाद बाहर देश में भेजा जाता है, इन लड़कियों के साथ उनका परिवार कैसे मुश्किलों से गुजरता है, कहानी इन्हीं चीज़ों के इर्द गिर्द घूमती है। डायरेक्टर सुदीप्तो हमारे देश के सबसे ज़्यादा साक्षर कहलाने वाले राज्य की हॉरिफाइंग रियलिटी को चतुराई से पेश करते हैं। उनकी ये फिल्म देखने वालों को तब बेचैन कर देती है जब ये दिखाया जाता है कि किस तरह से सभी धर्मों की निर्दोष महिलाओं को कभी प्यार से तो कभी धमकी देकर इस्लाम में परिवर्तित किया जाता है। तब फिल्म में दिखाया हुआ दर्द आपके दिल तक पहुंचकर डायरेक्टर का विजन सफल करते हुए नजर आता है। The Kerala story जैसे विषय को बड़े पर्दे पर पेश करना आसान नहीं था, लेकिन इस मामले में सुदीप्तो डिस्टिंक्शन के साथ पास हुए हैं। लेखक ने बड़ी खूबसूरती से डायलॉग लिखे हैं। श्रीलंका, सीरिया सबके ब्लास्ट में केरल के लड़के मिलते हैं, तब भी आपको सबूत चाहिए। जिसको खुद डर लगता है वो तुम्हारी रक्षा कैसे करता है, जैसे डायलॉग आपको हैरान कर देते हैं। बात करते हैं एक्टिंग और म्यूजिक की। अदा शर्मा हमेशा से अपनी फिल्मों को लेकर सिलेक्टिव रही हैं। इस फिल्म में अदा ने बेहतरीन एक्टिंग की है। उन्होंने साउथ एक्सेंट का भी यहाँ इस्तेमाल किया है। इस फिल्म में बाकी के कलाकारों ने भी अपनी भूमिका से न्याय किया है। म्यूजिक और बैकग्राउंड म्यूजिक की बात करें तो फिल्म में इसे अच्छी तरीके से इस्तेमाल किया गया है। अब बात करें क्यों ना देखें या देखें ये फिल्म। केरल जैसी लिटरेट सिटी में चंद बातें बोलकर धर्म धर्म परिवर्तन करवाना लॉजिक से सोचा जाए तो इम्पॉसिबल लगता है। अगर आपको हिंसा देखना पसंद नहीं तो ये फिल्म आपके लिए नहीं। मेकर्स का दावा है कि ये फिल्म सच्चाई पर आधारित है। फिल्म के आखिर में उन्होंने कुछ प्रूफ दिए हैं और इसकी कहानी को सच बताने का प्रयास किया है।
अब बात करते हैं विवाद और फैक्ट्स की। मेकर्स का दावा है कि केरल की तीस हजार से ज़्यादा लड़कियां गायब हो चुकी हैं। अपने दावे पर वो कायम रहते हैं। केरल की जिन तीन लड़कियों की कहानी फिल्म में बताई गई है, उनकी पहचान का खुलासा ना करते हुए उनके वीडियो और इस फिल्म के लिए डेटा इकट्ठा करने में टीम ने कोशिश करी है। फिल्म के आखिर में ऑडियंस के सामने यही चीज़ें पेश की गई हैं। तमाम कंट्रोवर्सीज के बीच रिलीज हुई The Kerala Story ने पहले दिन सात दशमलव पाँच करोड़ का कलेक्शन किया। लगभग 28 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म के आंकड़े काफ़ी शानदार माने जा सकते हैं। 2023 की पांचवी सबसे बड़ी ओपनर The Kerala Story बन चुकी है। हम इस मूवी को देते हैं पाँच में से तीन स्टार्स।